सो हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? मजे में एकदम? derivative कैसा चल रहा है? सब पढ़ के हो गया ना derivative का? क्या क्या पढ़ के हो गया है? बेसिक पूरा पढ़ के हो गया है, क्वेश्चन नंबर वन पढ़ के हो गया, क्वेश्चन नंबर टू पढ़ के हो गया, और क्वेश्चन नंबर थ्री को मैंने दो वीडियो में स्प्लिट कर दिया, वो भी पढ़ के हो गया, बराबर। अब बचा क्या है? Exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, ये चार क्वेश्चन इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। तो चलो शुरुआत करते हैं, टाइम वेस्ट ज्यादा नहीं करना चाहिए। ये है मेरा क्वेश्चन। क्या बोला है क्वेश्चन में? A table of values of f, g, f dash and g dash is given. और ये आपको दिया हुआ है, चार दिया है अपने को क्वेश्चन। इस पेज पे हम पहला वाला सॉल्व करने वाले हैं। ये, ये डेटा क्या दिया है जरा ध्यान दो बच्चों। x की वैल्यू अगर टू है उस पर्टिकुलर टाइम पे f of x की वैल्यू वन, मतलब, मतलब ये जो वन है ना, ये वन है कौन एग्जैक्टली? F of to है। जब x की वैल्यू टू उस टाइम पे f की वैल्यू वन है, ठीक है, ठीक है बच्चों। वैसे ही वैसे ही वैसे ही ये डेटा क्या है, जब x की वैल्यू फोर है उस टाइम पे g of x, मतलब ये जो डेटा है ये कौन है, ये g of four है। जब x की वैल्यू फोर उस पर्टिकुलर टाइम पे आपका g of x कितना है, फोर। समझा? वैसे ही वैसे ही वैसे ही वैसे ही ये डेटा क्या है बच्चों, जब x की वैल्यू फोर है उस पर्टिकुलर टाइम पे g dash x, मतलब ये कौन है आपका, g dash of four है। X की वैल्यू फोर उस पर्टिकुलर टाइम पे g dash की वैल्यू, उसी हिसाब से आप सिक्स के लिए भी देख सकते हो। ये तो मैंने जस्ट ऐसे ही बता दिया, अभी क्वेश्चन में जिसकी जब जरूरत लगेगी इस टेबल से उस वैल्यू को उठाएंगे। तो मेरा क्वेश्चन क्या है बच्चों, सबसे पहला small r of x is equal to f of g of x, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे हम लोग विथ रिस्पेक्ट टू x। इसको क्या करेंगे बच्चों, डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू x। तो are of x का क्या आ जाएगा, r dash of x. R of x का क्या आ जाएगा, r dash of x. इसका क्या आ जाएगा, यहां पे ये कंपोजिट फंक्शन है, सबसे बाहर वाला मेन होता है अगर कंप्लीट ब्रैकेट का पावर नहीं है तो। F का क्या आ जाएगा, f का आ जाएगा f dash. F का काम हो गया, f का आ जाएगा f dash. अब किसका derivative आएगा, अब derivative आएगा g of x का। अब derivative आएगा बच्चों g of x का, g of x का, ठीक है। तो ये हो जाएगा r dash of x is equal to f dash of g of x। ये जो g of x का derivative है उसी को I think g dash x बोलते हैं।
अब डैश के डैश करके क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि क्वेश्चन में जो डेटा है वो उसी हिसाब से पूछा गया है। क्वेश्चन में आर डैश ऑफ टू, क्या पूछा है? आर डैश ऑफ टू, मतलब you have to replace this x with two, तो this will become r dash two. यहां पे हो जाएगा f dash of g of two और यहां पे हो जाएगा g dash of two. Understood? तो this will become that is r dash of two, f dash वैसे ही रहेगा, ध्यान देना। जी ऑफ टू क्या है बच्चों? G of two, g of two का मतलब जब x की वैल्यू टू है उस पर्टिकुलर टाइम पे g ऑफ x कितना है, ध्यान दो। जब x की वैल्यू टू है उस पर्टिकुलर टाइम पे g of x, g of x की वैल्यू कितनी है? आई थिंक ये सिक्स। जब x की वैल्यू टू, g ऑफ x कितना है वो सिक्स है। इसका मतलब, इसका मतलब ये आ जाएगा six into g dash of two. जब x की वैल्यू टू है उस पर्टिकुलर टाइम पे g डैश क्या दे रहा है? G डैश आपको फोर दे रहा है, तो ये हो जाएगा फोर। आई होप सबको समझा है ये। ये हो जाएगा। अब f dash six, f dash six, f dash six मतलब, मतलब जब x की वैल्यू सिक्स है उस टाइम पे f डैश क्या दे रहा है? जब x की वैल्यू सिक्स है बच्चों उस टाइम पे f डैश, f डैश कितना दे रहा है? देखो माइनस फोर दे रहा है। F डैश कितना दे रहा है? माइनस फोर, तो हो जाएगा माइनस फोर, बाजू में plus four, answer is minus sixteen. इसका मतलब ये अपना हो गया, बस इतना ही करना था। समझ गए बच्चों? सिंपल ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। वापस चाहिए तो एक बार बता देता हूं। डेरिवेटिव किया f का f डैश, बाद में g का g डैश, वैल्यू पुट किया। G ऑफ टू कहां से? जब x की वैल्यू टू तो g का वैल्यू, g डैश टू कहां से? जब x की वैल्यू टू तो g डैश की वैल्यू, बराबर। फिर f डैश सिक्स, f डैश और सिक्स माइनस फोर मिला। समझ गए? चलो आगे बढ़े, सेकंड वाला देख ले। क्या बोला है देखो सेकंड में, capital R of x is equal to g of three plus f of x और आर डैश फोर निकालना है। इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट कर देता हूं बच्चों विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो आर ऑफ एक्स हो जाएगा r dash of x. R of x क्या हो जाएगा बच्चों? आर डैश ऑफ एक्स। इसका क्या आ जाएगा? जी का आ जाएगा जी डैश, जी का आ जाएगा जी डैश, और ये ब्रैकेट एज इट इज, ये ब्रैकेट एज इट इज, जी का हो गया। अब ब्रैकेट का डेरिवेटिव, ब्रैकेट का डेरिवेटिव थ्री का derivative zero plus f of x का डेरिवेटिव आ जाएगा एफ डैश ऑफ एक्स। हमको निकालना क्या है बच्चों? हमको निकालना है आर डैश ऑफ फोर, मतलब we need to substitute this x with four. So this will become, क्या बन जाएगा ये r dash of four, this is equal to g dash, g dash of three plus f of four into f dash of zero है तो बात ही खत्म, एफ डैश ऑफ फोर, ये मेरा are dash of four आ गया। अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, टेबल के पास जाएंगे और उनसे वैल्यूज मांगेंगे। क्या वैल्यू मांगेंगे, पहले एफ ऑफ फोर की वैल्यू मांगेंगे। कैसे मिलेगा, जब x की वैल्यू फोर है उस टाइम पे एफ ऑफ फोर, x की वैल्यू जब फोर है बच्चों, जब x की वैल्यू फोर है तो एफ ऑफ x कितना दे रहा है, थ्री दे रहा है, बराबर। तो ये हो जाएगा three plus three into f dash four. जब x की वैल्यू फोर है उस टाइम पे एफ डैश क्या दे रहा है, एफ डैश क्या दे रहा है, फाइव दे रहा है, मतलब ये हो जाएगा आपका फाइव। तो ये हो गया बच्चों g dash of six into five. G dash of six मतलब क्या, x की वैल्यू सिक्स के टाइम पे जी डैश, जी डैश यहां पे है ना, जी डैश कितना है वो सेवन है, मतलब आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा seven into five which is thirty five. एकदम सिंपल क्वेश्चन है, एकदम सही है, ठीक है, अच्छा है। आगे बढ़ जाते हैं, थर्ड वाला देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या है देखो, s of x is equal to f of nine minus f of x. Video pause करो और खुद से सॉल्व करो, ठीक है, और वापस आओ क्रॉस चेक करो। मेरे को पूरा भरोसा है कि आप लोग कर सकते हो। अगर मैं इसको, अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करता हूं बच्चों, इसको मैं डिफ्रेंशिएट करता हूं विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, क्या आ जाएगा, एस ऑफ एक्स का आ जाएगा s dash x, s of x का आ जाएगा एस डैश एक्स। यहां पे मेन कौन है, एफ है बाहर वाला, तो एफ का आ जाएगा f dash bracket as it is, f dash bracket as it is. F का काम हो गया, अब ब्रैकेट का डेरिवेटिव, तो नाइन का derivative zero minus f of x का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा बच्चों, f dash of x. Nine का डेरिवेटिव कांस्टेंट है, pure constant zero, f of x का आ जाएगा एफ डैश एक्स। अब क्या करो, अब अपने को निकालना क्या था, एस डैश फोर, मतलब एक्स को किससे सब्स्टिट्यूट करेंगे, फोर से, तो s, s dash of four क्या आ जाएगा बच्चों, f dash, f dash nine minus nine minus f of x के जगह पे क्या आ जाएगा, फोर इंटू इंटू ये माइनस है तो एक काम करते हैं माइनस एकदम आगे ले लेते हैं, माइनस एकदम आगे ले लेते हैं। एक मिनट है बच्चों, यहाँ पे जीरो माइनस था, ठीक है, बाकी बराबर ओवर राइट नहीं हुआ है ना कहीं। यहाँ पे एफ डैश, ये, ये क्या किया मैंने, एफ डैश के आगे ये माइनस ले लिया और बाजू में क्या बचेगा, एफ डैश ऑफ फोर बचेगा।
ठीक है, वापस देख लो क्या किया है, x के जगह पे फोर सब्सटीट्यूट किया है बस, तो ये हो जाएगा f dash nine minus f of four और ये एफ डैश ऑफ फोर और ये माइनस एकदम आगे ले लिया है, तो ये हो जाएगा minus f dash of nine minus f of four कितना है, f of four, f of four, जब x की वैल्यू फोर है उस टाइम पे फंक्शन की वैल्यू कितनी है, थ्री है, मतलब ये हो जाएगा three minus sorry nine minus three into f dash four, जब x की वैल्यू फोर है उस टाइम पे एफ डैश की वैल्यू कितनी है, फाइव, तो ये हो जाएगा फाइव, तो ये हो जाएगा minus f dash of six into five. F dash of six, जब x की वैल्यू सिक्स है, जब x की वैल्यू सिक्स है उस टाइम पे एफ डैश कितना है, उस टाइम पे एफ डैश माइनस फोर है, तो ये हो जाएगा minus of minus four into five, तो अपना आंसर आ जाएगा प्लस ट्वेंटी। अपना आंसर क्या आ जाएगा, प्लस ट्वेंटी। एक बार फिर से देख लेते हैं, ठीक है। F का एफ डैश हो गया nine minus f of x, then nine का derivative zero, f of x का माइनस एफ डैश एक्स, ठीक है। अभी क्या आ जाएगा, ये माइनस आगे ले लिया है तो minus f dash nine minus f of four कितना है, f of four, f of four है थ्री, तो नाइन माइनस थ्री हो गया six into f dash four, f dash four, f dash four five है, तो ये हो जाएगा फाइव, बराबर। तो ये हो गया माइनस आगे एफ डैश ऑफ सिक्स। अब एफ डैश ऑफ सिक्स कितना है बच्चों, एफ डैश ऑफ सिक्स कितना है, माइनस फोर, तो वो हो गया minus four into f dash of four कितना है, फाइव, तो माइनस का minus plus four into five आ जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। तो ये अपना थर्ड वाला हुआ। अभी देखते हैं फोर्थ वाला। तो ये अपना फोर्थ वाला क्या है, S of x is equal to capital S है, capital S of x is equal to g of g of x. बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, डेरिवेटिव कर लिया तो S dash of x, capital S dash of x, इसमें मेन कौन है, ये बाहर वाला जी, तो बाहर वाले जी का क्या आ जाएगा, जी डैश आ जाएगा, g dash of g of x आ गया, क्या आ जाएगा, g dash of g of x, बाहर वाले का जी का हो गया। अब अंदर वाले का डेरिवेटिव, तो अंदर वाले का क्या आ जाएगा, जी डैश ऑफ एक्स हो जाएगा। सॉरी, अभी x को किससे रिप्लेस करोगे बच्चों, सिक्स से, तो ये हो जाएगा s dash of six, this is equal to g dash of g of six, g dash of g of six into g dash of six. क्या किया मैंने एग्जैक्टली, x को रिप्लेस किया है किससे, सिक्स से, ठीक है। जी का जी डैश हो गया, फिर अंदर वाले का डेरिवेटिव। अब जी ऑफ सिक्स क्या आएगा बच्चों, g of six, g of six, जब x की वैल्यू सिक्स है तो जी ऑफ सिक्स टू है, और जी डैश ऑफ सिक्स क्या है, जी डैश ऑफ सिक्स सेवन है, ठीक है। तो ये हो जाएगा g dash of g of six की वैल्यू क्या है, जी ऑफ सिक्स की वैल्यू टू, तो g dash of two into g dash of six की वैल्यू क्या है उस टाइम पे सेवन। तो अब अब क्या हो जाएगा बच्चों, अब जी डैश ऑफ टू, g dash of two. तो जब x की वैल्यू टू है उस टाइम पे g डैश कितना है मेरा, फोर है, तो four into seven, four into seven is twenty eight. इसी तरीके से बच्चों अपना क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स भी है, ठीक है, मेन क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स उसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये रहा मेरे सामने क्वेश्चन नंबर फाइव। क्या बोला है, assume that f dash of three is equal to minus one, g dash of two is given as five, g of two is given as three and y दिया है आपको f of g of x. Then आपको dy by dx कब निकालना है, at particular value that at x is equal to two, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन कंपोजिट फंक्शन है, डिफरेंशिएट कर देंगे हम लोग with respect to x। y का हो जाएगा dy by dx, y का क्या हो जाएगा dy by dx। अब इसका डेरिवेटिव मेन कौन है इधर, बाहर वाला f, मेन कौन है f, f का डेरिवेटिव हो जाएगा f डैश, f का डेरिवेटिव हो जाएगा f डैश, f का काम हो गया। अब अंदर वाले का डेरिवेटिव मतलब g ऑफ x का, तो g ऑफ x का आ जाएगा g डैश ऑफ x बराबर। अब क्या करेंगे, हो गया ना, अब अब x is equal to two put कर दो, मतलब dy by dx at x is equal to two, तो ये हो जाएगा f dash of g of two into g dash of two। अब क्या करो, g of टू दिया है, कितना दिया है, थ्री दिया है, तो ये हो जाएगा f dash of three, g of two कितना दिया है, थ्री, तो उसके जगह पे three into g dash of two दिया है, g डैश ऑफ टू दिया है फाइव, तो उसके जगह पे five. This is equal to f dash of three, f dash of three की वैल्यू है माइनस वन इंटू कितना, फाइव। आंसर क्या आ गया, माइनस फाइव आ गया। हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव भी सॉल्व हो गया बच्चों, बराबर। अब क्या करते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर सिक्स कर लेते हैं। देखो ये है मेरा क्वेश्चन, आइला ये भी तो उसी के जैसा है, बराबर। अगर ये भी उसी के जैसा है तो क्या करना है आपको, वीडियो पॉज करना है और खुद से सॉल्व करना है। आया तो अच्छी बात, नहीं आया तो उसके लिए तो मैं हूं ही, ठीक है। चलो देख लेते हैं इसको। H of x is equal to root में four into f of x plus three into g of x। इसका कर लेते हैं हम लोग differentiation, differentiate with respect to x, तो h ऑफ x का आ जाएगा h डैश ऑफ x। यहां पे मेन कौन है, यहां पे मेन है आपका रूट। रूट का डेरिवेटिव क्या होता है बच्चों, वन अपॉन टू रूट, रूट के अंदर वाला रूट का काम हो गया। अब क्या होगा, रूट के अंदर वाले का डेरिवेटिव मतलब d by d x of root के अंदर वाला, ठीक है, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा वन अपॉन टू रूट में four into f of x plus three into g of x into, यहां पे क्या आ जाएगा, यहां पे आ जाएगा four into f of x का क्या आ जाएगा, f dash x plus three into g of x का क्या आ जाएगा, जी डैश एक्स। अब कुछ नहीं करना है, अब निकालना क्या है, एच डैश वन निकालना है ना, अपने को निकालना क्या है, एच डैश वन। एक्स के जगह पे वन लिख दो, इस एक्स के जगह पे, एक्स के जगह पे वन लिख दो, मतलब replace every x with one, हर एक एक्स को वन से रिप्लेस करो। तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू रूट में four into f of one plus three into g of one into four into f dash of one plus three into g dash of one. अब क्या करोगे, f of one, g of one, f dash one, g of g dash one, सबकी वैल्यू दी है क्वेश्चन में, रखो। बच्चे लोग का काम बचा है अभी, क्या काम बचा है, क्या काम बचा है, इसको न्यूमरेटर में लिख लेता हूं कंप्लीटली। तो ये हो जाएगा four into f dash one, f dash one, f dash one कितना है, थ्री है, तो four into three plus three into g dash one कितना है, फोर अपॉन टू, टू रूट में four into f of one कितना दिया है, फोर दिया है, plus three into g of one कितना दिया है, थ्री दिया है। न्यूमरेटर में कौन है, twelve plus twelve twenty four upon two into, अगर मैं इसको अच्छे से देखता हूं तो ये है सिक्सटीन, ये है नाइन, सिक्सटीन प्लस नाइन twenty five, twenty five का स्क्वायर रूट फाइव, ये टू और ट्वेंटी फोर कट होके ट्वेल्व बचेगा, अपॉन में कौन बचेगा, फाइव बचेगा। इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स भी हो गया। देखते देखते लास्ट क्वेश्चन एक्सरसाइज का बच्चों, that is question number seven. अरे ये तो अलग आ गया, क्वेश्चन नंबर फोर फाइव सिक्स से अलग आ गया। क्वेश्चन क्या है, find the x coordinate of all the points on this curve y is equal to sin 2x minus 2 sin x and condition of x, restriction of x is in between 0 and 2 pi, including 0 and excluding 2 pi। मतलब हमारा जो एंगल होगा वो 0 और 2 पाई के बीच में होगा और 0 हो सकता है लेकिन 2 पाई नहीं हो सकता। Where dy by dx is equal to 0, मतलब dy by dx 0 equal दिया है, dy by dx 0 के इक्वल दिया है। तो कैसे सॉल्व करेंगे जरा ध्यान दो, मस्त क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, ध्यान देना। ट्रिगो का बेसिक लगेगा आप लोगों को, ठीक है।
जब एंगल निकालने की बारी आएगी। इसको मैं अगर डिफ्रेंशिएट कर देता हूं बच्चों विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो y का आ जाएगा dy by D x, y का आ जाएगा dy by d x. Sine का क्या होता है? साइन का होता है कॉस, मतलब साइन टू एक्स हो जाएगा कॉस टू एक्स। साइन का काम हो गया। अब उसके एंगल का डेरिवेटिव, उसके एंगल का डेरिवेटिव वो होता है टू, माइनस टू बाहर। साइन एक्स का डेरिवेटिव, साइन एक्स का डेरिवेटिव होता है कॉस एक्स। कुछ कॉमन दिख रहा है? हाँ सर दिख रहा है, ले लो, टू कॉमन ले लिया। क्या बचा, क्या बचा बच्चों? Cos two x minus cos x बचा। बच्चों ये कॉस टू थीटा है और ये कॉस एक्स है, ये कॉस टू थीटा है और ये कॉस एक्स है, मतलब कॉस टू एक्स और कॉस एक्स। तो कॉस टू एक्स का फॉर्मूला बनाओ, क्या है फॉर्मूला कॉस टू एक्स का? फॉर्मूला क्या है बच्चों कॉस टू थीटा का? लिखा दूं मैं? कॉस टू थीटा का बच्चों चार फॉर्मूला है, कॉस टू थीटा का चार फॉर्मूला है। पहला फॉर्मूला है cos square theta minus sine square theta, दूसरा फॉर्मूला है two cos square theta minus one, तीसरा है one minus two sine square theta और चौथा है one minus tan square theta upon one plus tan square theta. ये चार फॉर्मूला। अब बोलोगे सर ये चार थोड़ी एक साथ अप्लाई, नहीं, कौन बोला चार अप्लाई करना है, एक ही करना है अपने को। कौन सा करना है? क्वेश्चन में इसके अलावा कॉस बैठा है तो हम कोशिश करते हैं कि कॉस को लेके आने की। तो उधर टू थीटा है तो थीटा दिख रहा है, इधर टू एक्स है तो एक्स दिखेगा। बोले तो, बोले तो ये हो जाएगा two into two cos square x minus one, बाजू में कौन? Minus cos x. तो ये हो गया मेरे पास two into two cos square x minus cos x minus one. वो मिडल टर्म स्प्लिट वाला फंडा है ना, two into minus one minus two, minus two का फैक्टर की ऐड करके माइनस वन आए, माइनस टू और प्लस वन, माइनस टू और प्लस वन, तो ये हो जाएगा two cos square x minus two cos x plus cos x, minus two plus one हो गया। ठीक है, अभी क्या करेंगे, अभी क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे पहले और दूसरे में से, पहले और दूसरे में से टू कॉस एक्स कॉमन लेंगे और इसमें से प्लस वन कॉमन लेंगे, तो क्या आ जाएगा जरा ध्यान देना, ये हो जाएगा टू इंटू, पहले और दूसरे में से अगर मैं टू कॉस एक्स कॉमन लेता हूं तो क्या बचेगा मेरे पास, मेरे पास बचेगा कॉस एक्स प्लस वन। यहां पे अगर प्लस वन कॉमन लेता हूं तो क्या बचेगा मेरे पास, बचेगा कॉस एक्स प्लस वन। ठीक है बच्चों, अच्छा कॉस एक्स प्लस वन नहीं, कॉस एक्स माइनस वन बचेगा यहां पे भी और यहां पे भी, कॉस एक्स माइनस वन बचेगा। ठीक है, अच्छा दिख गया, cos x minus one, cos x minus one. अब क्या हो जाएगा, अब क्या हो जाएगा, अब क्या हो जाएगा, टू इंटू टू इंटू ये हो जाएगा I think cos x minus one और साथ में क्या आ जाएगा two cos x plus one, साथ में क्या आ जाएगा बच्चों, two cos x plus one. यहाँ पे ये, ये है कौन, ये है आपका dy by D x, फिर बराबर। अभी क्वेश्चन में दिया है dy by dx is equal to zero, but, but dy by dx is equal to zero. उस पर्टिकुलर टाइम पे x की वैल्यू निकालनी है, तो dy by dx मतलब ये पूरा, तो ये पूरा इज इक्वल टू जीरो, मतलब two into cos x minus one into two cos x plus one is equal to zero. ये टू चला जाएगा जीरो के अपॉन में जीरो हो गया, तो ये इस पूरे को, ये दोनों ब्रैकेट को जीरो होने के लिए कंडीशन क्या लगेगा कि either cos x minus one is equal to zero और, और two cos x plus one is equal to zero. तो cos x minus one अगर जीरो होता है तो x क्या आएगा बच्चों, x आएगा जीरो, सॉरी x नहीं जीरो आएगा, देखते हैं, मतलब cos x की वैल्यू वन आएगी, वहां के बाद x is equal to zero आएगा, बताता हूं, ठीक है, वो माइंड कैलकुलेशन कर लिया था, मैं लिख भी दिया था। और यहां पे cos x क्या आएगा, यहां पे cos x क्या आएगा, माइनस वन अपॉन टू आएगा। ये तो बच्चों इजीली आप बता सकते हो कि cos x zero कब होता है, जीरो और टू पाई के बीच में, आई थिंक जीरो पे होता है, तो x is equal to zero, एक मिल गया। यहां से आंसर निकालना ना बहुत सारे बच्चों को नहीं आता है, ठीक है, बहुत सारे बच्चों को नहीं आता है, जो सच्चाई है। देखो इसको कैसे सॉल्व करोगे, ध्यान देना। Cos x is equal to minus half, तो ये हो जाएगा cos x is equal to minus half. Half कब आता है cos के टेबल पे, 60 डिग्री पे आता है। 60 डिग्री मतलब क्या, 60 डिग्री मतलब पाई बाय थ्री, 60 डिग्री मतलब पाई बाय थ्री। Cos की वैल्यू निगेटिव है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पढ़ाने वाला हूं आप लोग का मैथ्स वन का, उसमें ना ये चीज एकदम डेप्थ में क्लियर कराऊंगा, टेंशन नहीं लेने का। अभी ट्रिक भी सिखाऊंगा आपको, ठीक है, अभी ट्रिक भी सिखाऊंगा मैं। देखो cos x की वैल्यू इतनी आई ना, अब cos निगेटिव किधर किधर रहता है सर, सेकंड में रहता है, थर्ड में रहता है, सेकंड में रहता है और थर्ड में। याद रखना बच्चों, कभी भी सेकंड क्वाड्रेंट में जाने का मन करता है अगर तो पाई माइनस थीटा लेने का, और थर्ड में जाने का मन करता है तो पाई प्लस थीटा लेने का। ये सब ट्रिक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस में मैं क्लियर कराऊंगा आप लोगों का, ठीक है। सेकंड में जाना है तो पाई माइनस थीटा, थर्ड में जाना है तो पाई प्लस थीटा। वही ट्रिक अगर मैं यहाँ पे यूज करता हूं, और जब भी वो ट्रिक यूज करूंगा ना तो ये माइनस है प्लस है वो सब ध्यान नहीं देने का, आंसर में प्लस करके लिखने का। क्यों बताता हूं मैं। तो ये हो जाएगा cos of x is equal to cos of, second में जाना है तो pi minus pi by three, pi minus pi by three, ये सेकंड में गया, और थर्ड में जाना है तो cos of pi plus pi by three.
समझा? अब ये सही है कि गलत कैसे पता चलेगा? अगर मैं रिवर्स जा रहा हूं और मुझे सेम चीज मिल रही है तो ये सही है। रिवर्स जाने का मतलब क्या? पाई मतलब चेंज की नो चेंज। ये जो पाई है, ये जो पाई है, इसका मतलब चेंज की नो चेंज, नो चेंज, बराबर। इसका मतलब, इसका मतलब कॉस का कॉस आएगा, थीटा के जगह पे पाई बाय थ्री है तो पाई बाय थ्री आएगा। कौन सा क्वाड्रेंट है? Second quadrant. सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस निगेटिव रहता है तो मेरा आंसर निगेटिव आएगा। रिवर्स जाऊंगा तो निगेटिव मिला ना, इसीलिए मैं बोला था वो माइनस हटा दे देगा। ये ट्रिक उसी तरीके से मैं बनाया हूं कि ये माइनस हो चाहे प्लस हो, आपका आंसर हमेशा प्लस में आता है अगर आप ये ट्रिक यूज करते हो, ठीक ठीक है। सेम फंडा, पाई मतलब नो चेंज, कॉस का cos pi by three. Third quadrant, third quadrant में कॉस निगेटिव, आंसर निगेटिव, मतलब माइनस मिल रहा है ऊपर जाने के बाद, ठीक है। तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा cos x, cos x is equal to cos 2 pi by 3 which is equal to cos 4 pi by 3। तो मुझे x की वैल्यू क्या मिलेगी? मुझे x की वैल्यू मिलेगी एक 2 पाई बाय 3 और एक और एक 4 पाई बाय 3। मतलब x की तीन वैल्यूज पॉसिबल है बच्चों। कौन कौन सा? एक 0, एक 2 पाई बाय 3 और एक 4 पाई बाय 3, ठीक है बच्चों। तो ये चीज तो ट्रिगो में है, ठीक है। फिर भी अगर आपको फिगर से, फिगर से ही आपको समझना है ट्रिक, तो एक तरीका और है बच्चों, जरा ध्यान देना, ध्यान देना, बहुत अच्छा ट्रिक है, ध्यान देना। कॉस के टेबल में हाफ कब आता है? 60 डिग्री पे। कॉस निगेटिव किधर होता है? सेकंड क्वाड्रेंट और थर्ड क्वाड्रेंट में। तो एक काम करने का, एक काम करने का, सेकंड क्वाड्रेंट में और थर्ड क्वाड्रेंट में एक्स एक्सिस के साथ 60 डिग्री बनाने का, सेकंड क्वाड्रेंट में एक्स एक्सिस के साथ 60 डिग्री बनाने का, और थर्ड क्वाड्रेंट में भी एक्स एक्सिस के साथ 60 डिग्री बनाने का, बना दिया, यही आपका आंसर होता है। एंगल जो लिखते हैं हम वो किसके साथ लिखते हैं? वो किसके साथ लिखते हैं बच्चों? वो हम लोग लिखते हैं positive direction of X axis. मतलब ये लाइन का एंगल कितना आएगा? ये 60 है तो ये 120 आएगा, और ये 60 है तो 180 प्लस 60 कितना हो जाएगा? 240 हो जाएगा। वही चीज है आपका, ये 120 है और ये आपका 240 है। ये ट्रिक ट्रिगो वगैरह का जितने भी ट्रिक्स है ना वो सबके सब सीखोगे, समय आने दो बस, ठीक है। धीरे धीरे सब कुछ सीखने लग जाओगे बच्चों। इसी के साथ अपना डेरिवेटिव का फर्स्ट एक्सरसाइज कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर 8 एक्टिविटी है, मन किया तो करो, नहीं मन किया तो कोई पूछने वाला नहीं है, ठीक है बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग इनवर्स, इनवर्स ट्रिगो का डेरिवेटिव सीखने वाले हैं, इनवर्स फंक्शंस का भी डेरिवेटिव सीखने वाले हैं। तो एंजॉय करो, तब तक सीख के हो गया है, सब कुछ समझाएगा। कमेंट सेक्शन में भी बता देना। वीडियो को अब तक अगर लाइक नहीं किए हो, कंट्रोल किए हो, अभी लाइक कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, चलो बाय।